Hello friends, welcome in Law Guru channel. मैं जितेंद्र कुमार सिंह। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। दोस्तों, आप जिस समाज में रहते हैं उस समाज में आपने नोटिस किया होगा बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो एग्ज़ाम से पहले बहुत स्ट्रेस में रहते हैं और एग्ज़ाम के बाद भी स्ट्रेस में रहते हैं। रीज़न क्या है? रीज़न सिर्फ रिजल्ट है। रिजल्ट के कारण बच्चे या रिजल्ट को लेकर बच्चे बहुत परेशान होते हैं और डिप्रेशन के शिकार हो जाते हैं। बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जो गलत कदम भी उठा लेते हैं। दोस्तों, अगर आप स्टूडेंट हैं या आप स्टूडेंट के अभिभावक हैं तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसके साथ ही साथ अगर आप Law के स्टूडेंट हैं या आप देश के नागरिक हैं तो आपको RTI के बारे में मालूम होना ही चाहिए। दोस्तों, आप जो एग्ज़ाम का एक्सपेक्ट करते हैं या एग्ज़ाम का जो रिज़ल्ट आना चाहिए उस तरह से नहीं आता है तो बहुत सारे बच्चे डिमोरलाइज हो जाते हैं। होने की आवश्यकता नहीं है। बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि बहुत सारा अच्छा मार्क्स आने वाला है, लेकिन जब रिज़ल्ट आता है तो मालूम चलता फेल हो गए हैं या किसी तरह से पास हुए हैं या मार्क्स बहुत कम आया है। इन सब चीज़ को लेकर आप RTI file कर सकते हैं, अपना आंसर शीट देख सकते हैं। आंसर शीट देखने से आपको ये क्लियर हो जाएगा कि आपने कहाँ कहाँ गलती किया है या आपके यूनिवर्सिटी के द्वारा कहाँ कहाँ पर गलती किया गया है या कॉपी कहाँ गलती से चेक किया गया है या गलती हुआ है। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं कैसे RTI file करते हैं। RTI file करने से पहले RTI के बारे में देख लेते हैं। RTI होता क्या है? RTI होता है RIGHT TO INFORMATION, इसको हिंदी में कहते हैं सूचना का अधिकार। पंद्रह जून दो हज़ार पाँच को राष्ट्रपति की इस पर अनुमति हुई थी। ठीक है दोस्तों, इसको अनुमति दिया गया था और बारह अक्टूबर दो हज़ार पाँच को पूरे देश में लागू किया गया था। जम्मू और कश्मीर को छोड़कर पूरे देश में ये लागू किया गया था। जम्मू और कश्मीर क्यों नहीं लागू किया गया था? क्योंकि वहाँ पर पहले अलग कानून था। ठीक है दोस्तों, चलिए format for the R T I application आप देख सकते हैं। To the central public information officer, आप सेंट्रल PUBLIC INFORMATION OFFICER के पास या the public information officer के पास भी आप भेज सकते हैं। जो सेंट्रल होता है वो सेंट्रल लेवल पे होता है, the public information officer state level पे होता है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद आप ये देखिए कि आपको किस विभाग में भेजना है, किस डिपार्टमेंट में भेजना है। अगर आपको डिपार्टमेंट का मालूम हो तो डिपार्टमेंट का मेंशन कर सकते हैं, अदरवाइज आप स्किप कर सकते हैं, इसको छोड़ सकते हैं। जैसे मैंने मेंशन कर दिया है the office of the registrar of the of university. ठीक है दोस्तों, ये आपको पिन कोड भी डालना है। अगर आपको पिन कोड मालूम है तो पिन कोड डालिए, अदरवाइज आप छोड़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आपको लिखना है to the central public information officer, या आप स्टेट लेवल पर डालना चाहते हैं तो to the public information officer. फिर आ जाइए सब्जेक्ट पे। सब्जेक्ट में लिखना है information under right to information act दो हज़ार पाँच। ठीक है दोस्तों, dear sir kindly furnish Certified copy of my answer sheets the details of which are as under. आप अपना डिटेल्स डाल दीजिए, उसमें नाम डाल दीजिए, जैसे नाम में मैंने डाल दिया जितेंद्र कुमार सिंह, रोल नंबर, इसमें से सब कुछ मैं आप लोग को समझाने के लिए डाला हूँ, ये मत सोचिएगा कि ये मेरा कोई बायोडाटा है। ठीक है दोस्तों, सिर्फ नाम मेरा है, बाकी सब ऐसे ही आप लोगों को समझाने के लिए डाला गया है। तो नाम हो गया, रोल नंबर हो गया, नेम ऑफ एग्जाम, एग्जाम का जो नाम डालिएगा आप इस तरह से मेंशन करिएगा, बी एस सी ऑनर्स अगर करते हैं तो ऑनर्स केमिस्ट्री कोर्स एंड कौन सा ईयर में आप हैं उसको भी मेंशन करना है। डेट ऑफ एग्ज़ाम, एग्ज़ाम का डेट भी आपको मेंशन करना है ताकि खोजने में आसानी हो जाए। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपको name of the subject, subject का नाम किस किस सब्जेक्ट का हो सकता है, आपके पास छः सब्जेक्ट का हो, सात सब्जेक्ट का हो, लेकिन किसी एक दो सब्जेक्ट में ही आपको इशू होगा या कुछ ऐसा लगता होगा मार्क्स कम आया है। जिस सब्जेक्ट के बारे में आप चाहते हैं उसी सब्जेक्ट को स्पेसिफिक इसमें आप मेंशन करें ताकि खोजने वाले को भी दिक्कत ना हो, आपको जानने में भी दिक्कत ना हो। ठीक है दोस्तों, तो आपने सब्जेक्ट जैसे मैंने डाल दिया है केमिस्ट्री, इंग्लिश और फिजिक्स के बारे में मुझे जानकारी लेना है। एग्जामिनेशन सेंटर, एग्जामिनेशन सेंटर को भी मेंशन करना है कहाँ पे एग्जाम कंडक्ट किया गया था। फिर उसके बाद सब्जेक्ट कोड डाल दीजिए, सब्जेक्ट कोड जो भी होगा अगर मालूम होगा तो डाल दीजिए। ठीक है दोस्तों, फिर उसके बाद आता है सेंटर कोड, किस सेंटर पर आपका एग्जाम हुआ था, क्योंकि एडमिट कार्ड में सब मेंशन रहता है इसलिए आप ये सब डाल सकते हैं। उसके बाद नेम ऑफ the university, किस यूनिवर्सिटी से आप पढ़ाई कर रहे हैं उसका भी मेंशन कर दीजिए। एड्रेस अपना दे दीजिए, एड्रेस ज़रूर देना है ताकि आपको वहाँ से जब लेटर भेजा जाए तो आपके एड्रेस पर आ सके। ठीक है दोस्तों, फिर उसके बाद एड्रेस में आप ईमेल आईडी भी दे सकते हैं या मोबाइल नंबर, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दे देंगे तो आपको वहाँ से कंटेक्ट किया जा सकता है। कोई भी इशू आता है या कोई भी दिक्कत आता है तो आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, फिर उसके बाद आपको आगे क्या लिखना है, I belongs to category of B P L. आप बी पी एल से बिलोंग करते हैं कि नहीं करते हैं, अगर करते हैं तो यस पर टिक कर दीजिए, अगर नहीं करते हैं तो नो पे कर दीजिए। अगर आप करते हैं तो आपको एक कॉपी उसका अटैच करना है, जो आपको बी पी एल सर्टिफिकेट है इसका एक कॉपी आपको अटैच करना होगा। ठीक है दोस्तों, और I am attaching the xerox copy of hall ticket and marksheet document. आप अगर चाहते हैं कि आपका आंसर शीट मिले तो आप इसको एक अपना हॉल टिकट और मार्कशीट डॉक्यूमेंट को अटैच करना है। अगर आपके पास होगा, होगा ही होगा क्योंकि आप स्टूडेंट हैं तो आपके पास होगा, इसको अटैच करना है ताकि वहाँ वेरीफाई किया जा सके कि जो इंडिविजुअल ये RTI डाला है वो आप ही हैं, ऐसा तो नहीं कोई भी डाल दिया। ठीक है दोस्तों, तो ये आपको अटैच करना है। I am attaching या not attaching, इसमें दो कंडीशन हो सकता है, अटैच कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। क्या prescribed fee of ten rupees, दस रुपया के अगर आप बी पी एल में हैं तो आपको दस रुपया का फ़ी नहीं लगेगा। अगर आप बी पी एल में नहीं हैं तो आपको दस रुपया का फ़ी लगेगा, तो आप दस रुपया का फ़ी का जो है उसको अटैच कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, I have deposited sum of, कितना रुपीज़ आपने डिपॉजिट किया है, चार्जेस ऑफ कॉपी माने फोटो कॉपी और सीडी के लिए। आप चाहते हैं कि सीडी में अगर अवेलेबल आपके कुछ भी होगा वहाँ पे तो सीडी में मिले, अगर आप चाहते हैं कि उसका फोटो कॉपी मिले। ठीक है दोस्तों, तो इसका अलग अलग प्राइस है। Photo copy A four size या ए थ्री साइज़ में अगर लेते हैं तो दो रुपये पर पेज है, अगर सीडी में लेते हैं तो आपको फिफ्टी रुपीज़ है। तो जो सोर्स वहाँ पे होगा उसके अनुसार आपको दिया जाएगा। ऐसा नहीं कि आप कहते हैं सीडी में ही चाहिए, सीडी में कैसे मिलेगा जब सीडी में नहीं होगा तो। तो जो वहाँ पे होगा उस तरह से आपको दिया जाएगा। और ख़ासतौर से कॉपी है, आपका कॉपी का चेक किया जा रहा है तो कॉपी का जेरॉक्स आसानी से उपलब्ध होगा। फिर उसके बाद आता है write the mode of money order. दोस्तों आप किस मनी ऑर्डर के थ्रू भेज रहे हैं, आप जो फीस इसके लिए भेज रहे हैं सीडी के लिए या उसका जेरॉक्स के लिए, या आप उसको जो प्रेस्क्राइब फ़ी है दस रुपया का उसको मेंशन कर रहे हैं, तो आप सबको जोड़कर जैसे पचास रुपया का हो गया या मान लीजिए दस रुपया का आपका फ़ी हो गया, और सीडी सीडी में तो मिलेगा नहीं। अगर आपको कॉपी लेना है जैसे पचास कॉपी है तो सौ रुपया हो गया, तो एक सौ दस रुपया का आप पोस्टल ऑर्डर के थ्रू कर रहे हैं, मनी ऑर्डर के थ्रू कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं उसको I P O number या उसका नंबर दे दीजिए, डेट दे दीजिए। ठीक है दोस्तों, ताकि आप जो भेज रहे हैं वो वहाँ पे पहुँचे और रिकॉर्ड मैच किया जा सके कि जी ये आपका ही ये पोस्टल ऑर्डर है। उसके बाद आता है आपका सिग्नेचर। आप सिग्नेचर कर दीजिए, सिग्नेचर अपना नाम मेंशन कर दीजिए, उसके बाद डेट मेंशन कर दीजिए और यहाँ पर मोबाइल नंबर लिख दीजिए ताकि आपको कंटेक्ट किया जा सके। आप इसका फॉर्मेट अगर चाहते हैं तो फॉर्मेट भी ये आप देख सकते हैं, सेम इसी पैटर्न का है फॉर्मेट। आप फॉर्मेट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। ये इंग्लिश मीडियम में है, किस तरह से भरना है आप देख सकते हैं, बहुत आसानी से आप भर सकते हैं और अपना प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढ सकते हैं। दोस्तों डिप्रेशन में जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। बहुत सारे स्टूडेंट बहुत गलत कदम उठा लेते हैं, ये गलत बात है। और आप इससे RTI डालकर आप देख सकते हैं, सीख सकते हैं कि आप कहाँ कहाँ गलती किए हैं और क्या-क्या सुधारने की आवश्यकता है। ये हिंदी में है, अगर आप चाहते हैं इन सबको तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं या डाउनलोड करके आप भर सकते हैं। Thanks for watching video.